सुप्रीम कोर्ट में आज अहम फैसले होने वाले हैं। बता दें कि कई प्रमुख मामलों पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के खिलाफ मानहानि का मुकदमा इसमें शामिल है। Varanasi के ज्ञानवापी मस्जिद मामले पर भी सुप्रीम कोर्ट आज सुनवाई करने वाला है। अलावा इसके Newsclick website को चीन से मिल रही फंडिंग के आरोपों का सामना कर रहे दो आरोपियों के खिलाफ भी सुनवाई आज सुप्रीम कोर्ट में की जाएगी। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में आज कई अहम फैसले भी लिए जा सकते हैं, क्योंकि कई बड़े मामलों पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है, फिर चाहे वो ज्ञानवापी मस्जिद का ही मामला क्यों ना हो। दरअसल बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट आज सुनवाई करेगा। तेजस्वी ने गुजरात की एक निचली अदालत में अपने खिलाफ दायर आपराधिक मानहानि के मामले को ट्रांसफर का अनुरोध करते हुए सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। दरअसल मार्च में तेजस्वी ने बयान दिया था, जिसके बाद उन्होंने कहा था कि केवल गुजराती ही ठग हो सकते हैं। इसके बाद तेजस्वी के खिलाफ अहमदाबाद की एक अदालत में मानहानि का मुकदमा दर्ज किया गया था। वहीं दूसरा केस ज्ञानवापी मामले का है। सुप्रीम कोर्ट में Varanasi के ज्ञानवापी मस्जिद विवाद पर सुनवाई की जाएगी। हिंदू पक्ष ने मस्जिद के सील किए गए वजू खाने को खोलकर उसके भी वैज्ञानिक सर्वे की मांग की है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई का कहना है कि उसने ज्ञानवापी मस्जिद परिसर का सर्वे पूरा कर लिया है, लेकिन ड्राफ्ट रिपोर्ट को पूरी तरीके से तैयार करने के लिए उसे और समय की ज़रूरत है। Varanasi की एक अदालत की तरफ से एएसआई को 17 November तक का समय दे दिया गया है। बात अगर तीसरे मामले की की जाए तो तीसरा मामला news website Newsclick से जुड़ा हुआ है, जहां Newsclick पर चीन से फंडिंग मामले में आरोप है। कहा गया है कि इस वेबसाइट को चीन से फंडिंग मिल रही है। चीन से पैसे लेकर भारत विरोधी गतिविधियों के आरोपी प्रबीर पुरकायस्थ और अमित चक्रवर्ती की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करने वाला है। Newsclick नाम की वेबसाइट से जुड़े दोनों आरोपियों ने अपनी गिरफ्तारी को गलत बता दिया है। उन्होंने अपनी सफाई में कहा है कि उन्हें बिना नोटिस दिए ही गिरफ्तार कर लिया गया। पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली पुलिस से याचिका पर जवाब भी मांगा था। देखने वाली बात यह होगी कि सुप्रीम कोर्ट में आज इन मामलों पर क्या सुनवाई होती है और क्या फैसले लिए जाते हैं।